हेलो गाइस, स्वागत है आपका marvel future revolution की एक और वीडियो में। तो जैसा कि अपन Storm के skills के बारे में बता रहे थे, तो आज हम आखिरी चार skills के बारे में बताएंगे। सबसे पहली skills आती है आज की, और वैसे फिफ्थ स्किल लाइटनिंग अटैक, ठीक है। लाइटनिंग अटैक की पहली skills के बारे में बात करते हैं। कुछ भी नहीं, ऊपर से एक लाइटनिंग आती है एज यूजुअल, जैसा कि मैंने आपको Storm के बारे में बता दिया है कि जो भी लाइटनिंग टाइप के अटैक होंगे वो सब फाइव से ज़्यादा स्टैक हो जाने पे आपका अटैक डिक्रीज़ कर देंगे, आपका मतलब villains का, ठीक है ना। अगर आप Storm हैं तो सामने वाले का अटैक डिक्रीज हो जाएगा, और आप Storm के खिलाफ खेल रहे हैं तो आ, तो फिर आप Storm के खिलाफ खेल रहे हैं तो आपका अटैक डिक्रीज हो जाएगा खुद का <laughs> जो भी है, ठीक है। उसके अलावा पहली skills कुछ काम की नहीं है, ज़्यादा खास नहीं है, सिर्फ एक ही हिट करती है और वन नाइन्टी परसेंट ही डैमेज है उसका। बहुत छोटी स्किल, बहुत बेकार स्किल। दूसरी स्किल ज़्यादा खास है, इसको आप देख सकते हो कि इसकी बिल्कुल ही उसी तरीके से फर्स्ट स्किल में गोला जाता था और वो हिट करता रहता था, सेम वैसी ही है, बस इसके अंदर गोला फट रहा है, उसके अंदर एक गोला बन के अंदर ही अंदर हो रहा था। इसमें ये राशनगन चला रहे, क्या कर रहे हैं लोग, <laughs> पहले अंदर ही अंदर गोला बना रहे हैं, अब बाहर बाहर गोला बना रहे हैं, जो भी है। इसका भी डैमेज कुछ खास नहीं है, टू फिफ्टी वन परसेंट ही है। और सेम ये भी शॉक डैमेज देता है, और शॉक डैमेज जब शॉक स्टैक्स फाइव से ज़्यादा हो जाएंगे तो हम विलन का डिक्रीज हो जाएगा attack as usual. Third skill ये भी एक लाइटनिंग स्किल है जिसे मैं सबसे ज़्यादा यूज़ करता हूँ। क्यों? क्योंकि इसका डैमेज बहुत ज़्यादा है, फाइव सेवेंटी फोर परसेंट, और आप देख सकते हैं कि सर्कुलर एरिया में डैमेज करती है, मतलब आपके आसपास बड़ी सी रेडियस में ये डैमेज करेगी, तो इसलिए आपके आसपास अगर बहुत सारे villains हैं छोटे छोटे तो उनको सबको डैमेज होगा, पर मेन विलन के लिए तो ये इतनी खास नहीं है, ठीक है ना। छोटे मोटे villains के लिए अच्छी है क्योंकि सर्कुलर एरिया में बहुत बड़े एरिया में डैमेज करती है। और ये है फोर्थ स्किल जिसके अंदर ये मोर लाइक ज़्यादा गार्ड डैमेज बेस्ड है। वैसे गार्ड डैमेज बेस्ड तो ये भी है, पर इसको आप देखना ये आते ही देखना क्रैश करेगी, ये कहते देखिए नीचे गिर गए, और उसके बाद फिर देखो ज़मीन पे कैसे जो लाइटनिंग अटैक है वो बढ़ता जाता है, रेडियस भी बढ़ती जाती है और हिट भी बढ़ जाते हैं। देखना ये बड़ा, अब देखो ये बड़ा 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 है, कैसे लाइटनिंग अटैक बढ़ता जाता है ज़मीन पे, और छः सात हिट करता है ये। तो वही बात है कि अगर पाँच से ज़्यादा हिट शॉक डैमेज अगर इस पर पड़ जाए किसी भी कैरेक्टर के ऊपर यहाँ से, और वो भागे नहीं यहाँ से, तो उसका अटैक तुरंत डिक्रीज हो जाएगा। तो ये एक अच्छी स्किल है, पर स्टिल इसका डैमेज देखा है कितना कम डैमेज है यार, बहुत कम डैमेज है। बाकी अच्छी बात इसकी ये है कि एक डैमेज करती रहती है थोड़ी देर तक भी, ठीक है ना, पाँच छः हिट्स करती है उसके बाद भी। तो यही थी लाइटनिंग अटैक, ज़्यादा कोई खास skills नहीं है, ठीक है ना। अब आती है ये आ, दूसरी, आज की दूसरी स्किल में जिसका नाम है एटमोकाइनेसिस, ठीक है ना। एटमोकाइनेसिस मोर लाइक ये सारी की सारी बफ skills है। इसकी फर्स्ट स्किल देखते हैं तो फर्स्ट स्किल में कुछ भी नहीं है, अपने आसपास एक करंट का शील्ड बना लेती है। ये करंट की शील्ड इससे आसपास जो भी लोग होंगे उनको डैमेज करेगी, पर प्रॉब्लम ये है कि शील्ड इतनी छोटी है कि आपको बहुत करीब होना होगा, एकदम Storm के टच होना होगा, और मुझे नहीं लगता कि कोई भी ऐसा कैरेक्टर है जो इसके एकदम टच होगा, ठीक है ना। कौन ज़्यादा से ज़्यादा मैजिक और कैप्टन अमेरिका, यही दो है जो क्लोज कॉम्बैट में खेलते हैं, उसके अलावा कोई भी नहीं खेलता। और मैजिक भी इतनी क्लोज कॉम्बैट में नहीं खेलती है, कैप्टन अमेरिका भी इतनी, तो ये स्किल इतनी काम की नहीं है, छोटे मोटे villains के लिए ही है।
नहीं supervillains नहीं मोस्ट वांटेड, कोई भी इतना क्लोज कॉम्बैट में नहीं खेलेगा इसके साथ। अपन खुद ही उनके साथ इतना क्लोज कॉम्बैट में नहीं खेलेंगे, क्योंकि कई villains ऐसे हैं जिनकी क्लोज कॉम्बैट के अंदर बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाता है, ठीक है ना। तो क्या मतलब उनके पास में खेल के और मरे, ठीक है ना, बाच भी ना पाए, तो इसलिए ये स्किल इतनी काम की नहीं है। पर हाँ, स्टिल ये एक लाइटनिंग का डिफेंस बनाती है, जिससे आपका डिफेंस 24% बढ़ जाता है 10 सेकंड के लिए, जो ऑफकोर्स सी बात है अगर आप इसका level अप करेंगे तो ज़्यादा डिफेंस हो जाएगा, ठीक है। उसके अलावा वही सेम चीज़ है, क्योंकि ये लाइटनिंग का वो है शील्ड, तो आसपास वालों को लाइटनिंग डैमेज होता है, जिसे अपन शॉक डैमेज भी कहते हैं, और शॉक डैमेज जब मैक्सिमम स्टैक काउंट पर पहुंच जाएगा, यानी 5 और या फिर उससे ज़्यादा, सो ही उनका अटैक जो होगा वो डिक्रीज हो जाएगा 30% से। सेकंड स्किल, ये अगर आप देखोगे तो ये है तो लाइटनिंग स्किल है, जिसके अंदर ये ऊपर से लाइटनिंग अपने अंदर बुलाती है, जिससे क्या होता है इसका स्टेमिना बढ़ जाता है। स्टेमिना 33% बनता है फॉर 10 सेकेंड, ठीक है ना। तो इसके अंदर ये कहना चाह रहा है कि अब पूरे 10 सेकंड के ड्यूरेशन के अंदर 33% बढ़ जाएगा, ठीक है ना। ऐसा मत सोचना कि 33% हर सेकंड बढ़ेगा, ओवर 10 सेकंड के पीरियड में 33% बढ़ेगा, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। मतलब स्टेमिना इंक्रीज हो जाता है, इस तरीके से बढ़ता है, तो वो आप देख लेना। और उसके अलावा जो भी इसका लीड हीरो है, मेन कैरेक्टर जिसका Storm है, वो ज़्यादा अच्छी तरह आपको बता पाएगा। पर जिस हिसाब से मैंने थोड़ा एक्सपेरिमेंट किया उससे तो मुझे यही लगा कि 33% एक सेकंड में नहीं बढ़ रहा था, इतना नहीं बढ़ता है, ठीक है। आगे चलते हैं, उसके अलावा सेम वही चीज़ है कि जब ये ऊपर से लाइटनिंग बुलाती है तो आसपास वालों को भी थोड़ा लाइटनिंग डैमेज होता है, और सेम उन्हें शॉक, शॉक स्टैक्स उनको पड़ता है, सेम चीज़ है। उसके अलावा डैमेज बहुत ही कम डैमेज है इसका, काम की बिल्कुल स्किल नहीं है। ये तभी काम आएगी जब आप ट्रेनिंग ग्राउंड में हो और आपके स्टेमिना कम पड़ रहा हो, तो आप ये स्किल यूज़ कर सकते हो ट्रेनिंग ग्राउंड में। ये थर्ड स्किल जिसे मैं यूज़ करता हूँ, सबसे one of the best skill लगती है मुझे ये, क्यों? क्योंकि सराउंड हरसेल्फ विद विंड, ये विंड बैरियर से अपने आप को सराउंड कर लेती है, जो कि डिफेंस नहीं देता है, क्या देता है? डिक्रीज स्किल कूल डाउन, आपकी skills का कूल डाउन डिक्रीज कर देता है। अब ध्यान रखना, ये आयरन मैन के स्किल कूल डाउन की तरह नहीं है। आयरन मैन के कूल डाउन में क्या लिखा था? Decrease skill cool down of remaining skills, ठीक है ना। जो भी मतलब रिमेनिंग skills तो नहीं, मतलब जो उस लाइन का मतलब था वो ये था कि जो भी skills आपने चला दी है उसके बाद अगर आप वो वाली स्किल चलाओगे तो वो जो भी skills चली हुई है जिनका 8 सेकंड, 10 सेकंड, 15 सेकंड कूल डाउन आ रहा है वो कम हो जाएगा। 8 सेकंड का 5 सेकंड, 10 सेकंड का 8 सेकंड और 15 सेकंड वाले का 13 या 12 सेकंड हो जाएगा। इसमें उल्टा है, इसमें लिखा है decrease skill cool down only, मतलब इसका मतलब है decrease maximum skill cool down, मतलब कि अगर कोई स्किल को चलाने में 10 सेकंड लग रहे हैं लेकिन आपने इस स्किल को चला रखा है, पहले विंड बैरियर चला रखा है, उसके बाद उस स्किल को चलाया, तो उस स्किल को चलाने के बाद 10 सेकंड कूल डाउन नहीं आएगा, 6 सेकंड या 7 सेकंड ही आएगा। वो डिपेंड करता है कि कितने परसेंटेज आप डिक्रीज कर रहे हैं, ऑफकोर्स सही बात है, ठीक है ना। तो ये है, तो उस, उसके अंदर आयरन मैन की skills में तो ये था कि पहले सारी skills चला दो फिर स्किल कूल डाउन वाली स्किल चलाओ। इसके अंदर ये है कि पहले इस स्किल को चलाओ उसके बाद सारी skills चलाओ, ताकि होगा क्या कि सारी skills का जो मैक्सिमम स्किल कूल डाउन है, किसी का 10 सेकंड है, किसी का 5 सेकंड है, किसी का 15 सेकंड है, अगर वो विंड बैरियर के अंदर चलेंगी तो 10 सेकंड का 7 सेकंड हो जाएगा, 5 सेकंड वाले का 2 सेकंड हो जाएगा, 15 सेकंड वाले का 13 सेकंड हो जाएगा, ठीक है। इसके अंदर ये स्किल पहले चलती है, उसमें बाद में चलती है, क्योंकि उसके अंदर कूल डाउन अगर पहले से हो रखा हो तब कूल डाउन कम होता है, इसके अंदर मैक्सिमम स्किल कूल डाउन कम होता है। मतलब किसी skills को हर 10 सेकंड में आप चला सकते हो तो अब वो हर 6 सेकंड में चल सकती है अगर आपने ये स्किल चलाने के बाद उस स्किल को चलाया है तो। पूरी अच्छी तरह से मैंने समझा दिया है, ठीक है। आगे चलते हैं।
फोर्थ स्किल, फोर्थ स्किल का नाम है वॉल ऑफ फ्रॉस्ट। कुछ भी नहीं करती है, जैसे लाइटनिंग का अपन वो बनाते हैं शील्ड, अब ये किसका बना रही है शील्ड, फ्रॉस्ट का। फ्रॉस्ट का मतलब आइस का इसने वो बनाया है, शील्ड, जिसके अंदर कुछ भी नहीं होता है। इसका डिफेंस ज़्यादा बढ़ जाता है, देख सकते हैं आप, उसमें 33% के आसपास था, इसमें 39% तक डिफेंस बढ़ जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा है। उसके अलावा इसके आसपास जो भी रहता है उसे चिल डैमेज होता है। ध्यान रखना, शॉक डैमेज नहीं, चिल डैमेज। चिल डैमेज क्या करता है, अगर वो 5 से ज़्यादा आपको चिल डैमेज हो जाए, 5 से ज़्यादा आपके स्टैक्स हो जाएं चिल के, तो आप जम जाते हो 4 सेकंड के लिए फ्रीज। और वही यहाँ पे ये हो रहा है कि 4 सेकंड के लिए लोग फ्रीज हो गए। पर क्यों हुए? क्योंकि ये पास में है, शील्ड के पास में, तब चिल डैमेज हो रहा है। इतने पास में कोई नहीं रहेगा यार Storm के, सिर्फ ये छोटे मोटे नूब ही रहेंगे ना, मोस्ट वांटेड रहेगा, मोस्ट वांटेड तो अपन खुद ही पास में नहीं रहेंगे, और प्लेयर भी पास में नहीं रहेगा, और रहेगा भी तो मार के चला जाएगा तब तक फ्रीज होने से पहले ही। उसके अलावा वही चिल, चिल की जो खास बात होती है मूवमेंट स्पीड डिक्रीज करना, पर साथ ही साथ ये डॉज रेट भी डिक्रीज कर रही है, ठीक है। तो क्या मैंने पिछली बताया था उस चिल डैमेज के अंदर डॉज रेट डिक्रीज हो रही थी? नहीं, उसमें शायद मूवमेंट स्पीड ही नहीं, डॉज रेट भी डिक्रीज हो रही थी। तो चिल का अपना वही जो इफेक्ट होता है वही इफेक्ट काम कर रहा है कि मूवमेंट स्पीड भी डिक्रीज होगी और डॉज रेट भी डिक्रीज होगी। और ध्यान रखना ये पैसिव डॉज रेट है, एक्टिव डॉज रेट नहीं है जो यहाँ कोने में आती है जिसे अपन इनविंसिबिलिटी कहते हैं, ये वो नहीं है, ये पैसिव डॉज रेट है। पैसिव डॉज रेट वो होती है जिसके अंदर आप अपने आप ही कोई भी स्किल चलने को उसे डॉज कर देते हो, ठीक है ना, आपको कोई डॉज स्किल चलानी नहीं पड़ती, वो अपने आप डॉज होता है, ठीक है। तो यही था, खत्म। आगे चलते हैं, बफ स्किल्स हो गई सारी की सारी। अब थर्ड स्किल जिसका नाम है प्रेशर मैनिपुलेशन, जिसकी फर्स्ट स्किल में कुछ भी नहीं है, एक बड़ी सी एयर का आप टोर्नेडो सा भेजते हैं जो 173% डैमेज करता है, कुछ भी नहीं है और आपको हवा में उड़ा देता है। ऑफकोर्स ये बात है, छोटे मोटे villains हवा में उड़ेंगे ना, प्लेयर्स उड़ेंगे ना, मोस्ट वांटेड उड़ेंगे ना, supervillains उड़ेंगे, ठीक है। प्लेयर्स उड़ सकते हैं अगर उनका गार्ड ब्रेक बहुत गंदा हो रखा हो या उनके पास रेजिस्टेंस ना हो तो। आगे चलते हैं, दूसरा, इसके अंदर वही टोर्नेडो 3 हो जाते हैं, डैमेज थोड़ा बढ़ जाता है और कुछ भी नहीं होता। थर्ड, अगला, ये थोड़ा अच्छा है क्योंकि ये बहुत सेकंड तक उसको हवा में रखता है। आपने देखा होगा कि पहले भी अपने एक स्किल देखी थी जो 4 सेकंड तक हवा में रखती है फिर क्रैश करती है। ये कुछ इसी तरीके की स्किल है, पर इसका डैमेज बहुत कम है। समझो यार ये स्किल्स है क्यों, इनका इतना कम कम डैमेज क्यों है ये स्किल्स। वहीं पे इसकी फोर्थ स्किल देखो तो सबसे ज़्यादा तो डैमेज 657% है, ठीक है ना। और उसके अलावा ऐसा नहीं है ये पूरे एरिया में चलाती है, वो सब सीधा सीधा चला रही थी, ये गोलाई में चलाती है। तो अगर आप चारों तरफ से छोटे मोटे विलेन से घिरे हुए हो, इसको चला दो। ये भी ट्रेनिंग ग्राउंड के अंदर बहुत काम आएगी। आप चारों तरफ से घिरे हुए होगे छोटे छोटे विलेन से, सबको पुश भी करेगी, दूर भी करेगी और साथ ही साथ डैमेज भी करेगी 657% का। तो ये अच्छी स्किल है, इसी, इसलिए मैं इस स्किल को रखता हूँ। पर एज यूजुअल चलाने में थोड़ा सा टाइम लेती है ये। आगे चलते हैं, लास्ट स्किल डी फ्रीज, ठीक है। डी फ्रीज की पहली स्किल्स की बात करते हैं जिसका नाम है एब्सोल्यूट जीरो। कुछ भी नहीं है, बर्फ की बारिश कर देती है। कितना डैमेज करती है? 266% का, क्योंकि बर्फ की बारिश यानी क्या, कौन सा इफेक्ट चलेगा? चिल इफेक्ट चलेगा। चिल इफेक्ट क्या करता है? मूवमेंट स्पीड कम करता है, डॉज रेट भी कम करता है। और उसके अलावा अगर चिल स्टैक्स, चिल इफेक्ट से चिल स्टैक्स अगर आपके पास से ज़्यादा हो जाते हैं तो आप फ्रीज हो जाते हो 4 सेकंड के लिए। डैमेज कुछ खास नहीं है, two twenty, two sixty six percent ही है। अगला सेकंड अगर सेकंड देखा जाए तो सेम वही है बर्फ़ की बारिश, पर यह बर्फ़ की बारिश ज़्यादा डैमेज के साथ आई है 693 परसेंट, जो कि बहुत अच्छा डैमेज है। और साथ ही साथ इस बर्फ़ की बारिश में आप देख भी सकते हैं कि नीचे भी बर्फ़ बर्फ़ का थोड़ा एरिया बन जाता है और ऊपर भी बर्फ़ की थोड़ी ज़्यादा चीज़ें चलती हैं। और साथ ही साथ इसका कूल डाउन अठारह सेकंड ही है, उस वाली का कूल डाउन कितना था? आठ सेकंड ही था। हाँ तो थोड़ा अंतर है कूल डाउन के अंदर, ठीक है ना। पर स्टिल ये ज़्यादा डैमेज वाली स्किल है और ज़्यादा स्टैक्स भी ये मुझे लग रहा है काउंट कर पा रही है, इसलिए एक ही बार में फ्रीज हो पा रहे हैं। तो ज़्यादा अच्छी स्किल है, पर इतनी भी अच्छी नहीं है, मतलब अच्छी बेटर स्किल है, आप इसे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, इसलिए मैंने अनलॉक भी कर रखी है, ठीक है। उसके अलावा ये थर्ड स्किल, थर्ड स्किल में ये कुछ भी नहीं करती है, ये एक गोला बनाती है जो आपको दिखने में लाइटनिंग गोला लग रहा होगा, भाई लाइटनिंग का गोला नहीं है, ये बर्फ़ का गोला है, ठीक है। बर्फ़ का गोला बनाती है और उसे फेंक देती है, जिससे कि क्या होता है, चिल डैमेज होता हुआ इन्हें जाता है लाइन में, एक सीधी लाइन में। चिल डैमेज आपको पता ही है क्या करता है, मूवमेंट्स भी डिक्रीज करता है, डॉज रेट भी कम करता है, स्टैक्स बढ़ जाने में फ्रीज करता है। उसके अलावा इसका डैमेज कितना है, फोर सेवेंटीन परसेंट है, नॉट बैड, पर इतना भी अच्छा नहीं है। इससे अच्छा तो थर्ड सेकंड वाली स्किल करता है सिक्स नाइन्टी थ्री परसेंट, और ज़्यादा एरिया में भी डैमेज करती है वो, ठीक है ना। ये तो सीधा सीधा डैमेज करता है बस, सब लोग मेरे मेरे लिए लाइन में थोड़ी ना खड़े रहेंगे सीधे के सीधे, कि लाइक हाँ सब लाइन में खड़े हो जाओ मैं ये स्किल चला रहा हूँ। और इसके बाद आती है फोर्थ स्किल, लास्ट स्किल, ठीक है ना, इसकी किसकी, डीप फ्रीज की। वैसे डीप फ्रीज आज की फोर्थ स्किल है, तो फोर्थ स्किल की फोर्थ स्किल जिसका नाम है वाइट आउट। यहाँ भी देख सकते हैं, यहाँ यहाँ भी देख सकते हैं वाइट आउट, ठीक है। तो वाइट आउट स्किल मुझे बहुत पसंद है, क्यों? क्योंकि इसका सबसे ज़्यादा डैमेज है, six forty nine percent damage है, और अपने आसपास ये कोल्ड विंड सी बनाती है, एक ठंडी हवाओं का एक गोला सा बनाती है। तो सही बताऊँ तो मुझे Storm की वही वीडियो, वही वीडियो क्या, वही स्किल्स पसंद आती है जो एरिया में डैमेज करे, पूरे गोलाई में डैमेज करे। इसकी ज़्यादातर स्किल्स सामने या कॉनिकल शेप में करती है, ट्रायंगुलर शेप में करती है, पर कुछ स्किल्स है जो पूरे गोलाई में करती है, मैंने वही स्किल्स ज़्यादा रख रखी हैं, क्योंकि ऐसी स्किल्स छोटे मोटे villains को मारने में, जो मॉब्स होते हैं इन्हें मारने में बहुत काम आती हैं। और सेम वही है, इस स्किल की प्रॉब्लम क्या है जरा देखना है कितनी देर में चलेगी। सी अब चलिए, अब देखना स्टार्ट होगी, स्टार्ट वन टू, अब चलिए दो सेकंड तक तो पता नहीं क्या पावर सी बनाती रहती है, क्यों बना रही है पावर सी भाई, घूम जाना डायरेक्ट ही स्किल्स के साथ। हीरे की पावर बनाएगी, अब घूमी, अब डैमेज कर रही है। पता नहीं Storm की स्किल्स इतनी धीरे क्यों चलती हैं, कास्टिंग टाइम इनका बहुत ज़्यादा है। बंदा इसको फटाफट चला के डॉज चला दे तो स्किल चले ही ना। अब डॉज तो चलाएगा ना, मुझे डर गया, मान लो सामने वाले ने भी स्किल चलाई तो उसकी तो डैमेज कर जाएगी <laughs> और हमारी तो बस पावर ही बन रही है, अभी हम गोल गोल ही घूम रहे होंगे। उसके अलावा ठीक है, ठंडी हवाओं का ये ऐसा गोला सा बनाती है, क्योंकि ठंडी हवा है मतलब चिल डैमेज होगा। चिल डैमेज का मैंने आपको बता ही दिया है, मूवमेंट स्पीड डिक्रीज होगी, डॉज रेट कम होगा और स्टैक्स पाँच से ज़्यादा होने पे आप फोर सेकंड के लिए क्या हो जाओगे, जम जाओगे। तो यही थी Storm एज यूजुअल। आप देख सकते हैं कि इसकी सारी स्किल्स बहुत टाइम लेती हैं जो डैमेज करती हैं, और बाकी सारी स्किल्स ये मैं सही बताऊँ Storm is not damage करने के लिए ज़्यादातर नहीं है, ये ना क्राउड कंट्रोल के लिए बनी है। <coughs> सो सॉरी गाइस, ठीक है ना, ये क्राउड कंट्रोल के लिए बनी हुई है सही में, क्योंकि हवा में उड़ाना, जमाना, मूवमेंट डिक्रीज करना, ये ना सपोर्ट कर सकती है एक डैमेज पर्सन को। ये omega वार में बहुत अच्छी तब होगी जब ये इसके साथ कोई आयरन मैन हो। और कौन डैमेज करता है, वांडा, वुल्वरीन, उनके साथ ये हो ना तो बहुत गंदा करे, उनके साथ सपोर्ट में खेले तो। ये तो क्राउड कंट्रोल करके उन्हें जमाएगी, उन्हें स्लो करेगी, और डैमेज डीलर फोड़ डालेगा उन्हें। तो ये मोर लाइक क्राउड कंट्रोल है, सपोर्टर है ये मोर लाइक, ठीक है ना। या फिर पीवीई के अंदर छोटे मोटे villains को मारने के लिए बेस्ट थिंग है। उसके अलावा ये मतलब ऑन हिज ओन एक supervillain को पीवी मतलब वन टू वन लड़ने में इतनी अच्छी नहीं है, वन टू वन के लिए इतनी अच्छी नहीं है। बाकी तो यही मैं कह सकता हूँ, तो कुछ कह नहीं सकता, ठीक है। उसके अलावा मैंने कमेंट पढ़ा, किसी की क्वेरी आई है कि क्यों मेरी skills है ना प्लस पंद्रह फुल अप level अप होने के बाद भी plus six plus six level up है, तो वो कॉस्ट्यूम्स का कमाल होता है। अगर आपको कॉस्ट्यूम्स के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है ना। अभी तो डॉक्टर स्ट्रेंज के बारे में बता सकता हूँ, उसके अलावा बाकियों के बारे में रिसर्च मारनी पड़ेगी तो वो मैं देखता हूँ। तब तक ये आज हो गई Storm. Storm के बाद अगर कौन बचा है, स्टार लॉर्ड और मेरा 120 level का, तो मैं दो दिन उसकी वीडियो और बनाने के बाद फिर आपको वो कॉस्ट्यूम्स और क्यों मेरी skills प्लस सिक्स हो रखी है उसके बारे में बताता हूँ, क्या चक्कर है उनका। कॉस्ट्यूम्स के ऊपर ही बेस्ड रहता है वो, पर सबके लिए वो अलग अलग काम करता है, ठीक है। तो उसके बारे में हम बताएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही, चलता हूँ, थैंक यू, बाय बाय।